SBI से home loan कैसे लेना है, क्या इसके term & conditions है, कौन कौन से स्कीम SBI चला रहा है, किस स्टेट के लिए कौन सा स्कीम चला रहा है, कहां पे कितना ब्याज दर ले रहा है और कैसे आप SBI में लोन के लिए अप्लाई करो कि आपको ब्याज दर कम लगे, आपके CIBIL score से आपका ब्याज दर क्या फर्क पड़ेगा, हर एक चीज को समझने जा रहे हैं। कहां कहां से आपको घर के पेपर पास करवाने हैं, नगर निगम से किस तरह के पेपर्स आपको जमा करने हैं, हर एक चीज को क्लियर करने वाला हूं मैं, और तब आप समझ पाइएगा कि SBI से लोन लेना कितना फायदेमंद है। जब भी कोई व्यक्ति लोन लेने की बात सोचता है घर बनाने के लिए, तो उसके दिमाग में अगर कोई बैंक का नाम सबसे पहले आता होगा तो वो SBI है, क्योंकि SBI पूरे भारत में सबसे ज्यादा home loan देने वाली बैंक है। और आपको बता दें कि SBI से अगर किसी का home loan reject होता है तभी वो किसी दूसरे बैंक की तरफ बढ़ता है, क्योंकि सबसे पहला चॉइस लोगों का SBI ही होता है। SBI एक भरोसे का नाम है। तो चलिए आगे देखते हैं और समझते हैं कि SBI से home loan कैसे लेना है। सबसे पहले यही समझेंगे कि SBI के home loan में आपको ब्याज दर कितना पड़ेगा और दूसरे बैंकों के ब्याज दर में क्या फर्क है। मतलब SBI और दूसरे बैंकों के ब्याज दर को अच्छे से कंपेयर करते हैं और फिर समझते हैं कि कहां से आपको home loan लेना चाहिए। सारे बैंकों के इंटरेस्ट रेट को कंपेयर करके मैंने ये टेबल बनाया है। इस टेबल को ध्यान से देखिए और समझिए कि किस बैंक से आपके लिए लोन लेना ज्यादा फायदेमंद होगा। सबसे पहले ये समझिए कि SBI, SBI से अगर आप 30 लाख रुपए तक का लोन लेते हैं तो उस कंडीशन में आपको 8.40% से लेकर 10.15% तक का ब्याज दर लगेगा। आप ये सोच रहे होंगे कि मैं एक्यूरेट क्यों नहीं बता रहा हूं, तो आपको बता दें ये डिपेंड करता है कि आपकी फिनेंशियल कंडीशन कैसा है, आपका CIBIL score कैसा है, आप किस तरह का बिजनेस या जॉब करते हैं। हर एक चीज को देखने के बाद ही बैंक डिसाइड करती है कि आपका ब्याज दर कितना होना चाहिए और बहुत हद तक आप किस स्टेट में रह रहे हैं, किस जिले में रह रहे हैं, इस पे भी निर्भर करता है कि आपके यहाँ ब्याज दर क्या चल रहा है। तो आप कमेंट कर सकते हैं कि आप किस राज्य में रहते हैं, तो मैं आपको बता पाऊंगा कि आपके यहाँ इस बैंक का ब्याज दर कितना चल रहा है। अगर आप 30 लाख से अधिक और 75 लाख तक का लोन लेते हैं तो उस कंडीशन में भी आपको ब्याज दर 8.40% से लेकर 10.5% तक लगेगा और 75 लाख से अधिक 1 करोड़ तक का अगर आप लोन लेते हैं उस कंडीशन में आपको 8.40% से अधिक और 10.5% तक का आपको ब्याज दर लगेगा। मतलब देख लीजिए कि SBI में आप 30 लाख तक का लोन लीजिए या फिर 50 लाख का लोन लीजिए या 75 लाख का लोन लीजिए, कोई term & conditions में बदलाव नहीं है, सभी का ब्याज दर सेम है। यही खासियत होता है सरकारी बैंकों का। दूसरे नंबर पे आते हैं HDFC bank का। HDFC bank private bank में नंबर 1 बैंक है, क्योंकि भारत में इतना बड़ा कोई भी प्राइवेट बैंक नहीं है HDFC के कंपैरिजन में। तो इसका ब्याज दर जो है 8.35% से शुरू है, लेकिन अधिकतम ये 11% तक ब्याज दर ले लेती है। अगर आप 30 लाख से अधिक लोन लेने का सोच रहे हैं तो इसमें भी 8.35% से शुरू ही है, आप स्टेट और जिला बताइएगा तो मैं बता पाऊंगा कि आपके यहाँ एक्यूरेट क्या home loan का इंटरेस्ट रेट चल रहा है किसी भी बैंक का, जिस बैंक से आपको लेना है उस बैंक का नाम भी लिख दीजिएगा। इसमें भी आपका ब्याज दर जो है आठ पॉइंट, मतलब तीनों के लिए आपका ब्याज दर सिमिलर ही होगा, चाहे आप तीस लाख ले रहे हो, पचहत्तर लाख ले रहे हो या फिर उससे अधिक ले रहे हो। एक्सिस बैंक में ब्याज दर जो है SBI से ज़्यादा है, नौ परसेंट से शुरू होता है और तेरह परसेंट तक जाता है। यही सेम पचहत्तर लाख रुपए तक के लिए भी है और उससे अधिक के लिए भी। आईसीआईसीआई बैंक में ब्याज दर जो है नौ परसेंट से शुरू होता है और अधिकतम नौ पॉइंट अस्सी परसेंट है, लेकिन तीस लाख से अधिक जो व्यक्ति लेता है नौ परसेंट से स्टार्ट होता है उसके लिए ब्याज दर और नौ पॉइंट पंचानवे परसेंट तक है और अधिकतम के लिए तो दस पॉइंट पाँच परसेंट तक का ब्याज दर है जो लोग पचहत्तर लाख से अधिक लोन लेंगे। कोटक महिंद्रा की बात करें, कोटक महिंद्रा अभी बहुत ही उभरता हुआ बैंक है और कोशिश कर रहा है एचडीएफसी से कॉम्पीट करने का। तो एचडीएफसी का ब्याज दर जो, कोटक महिंद्रा का ब्याज दर जो है वो आठ पॉइंट सत्तर परसेंट से शुरू है और देखिए आठ पॉइंट सत्तर परसेंट ही अप्रॉक्स सभी में है और ये अधिकतम तेरह परसेंट तक जाता है कोटक महिंद्रा का। पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस की बात करें तो आठ परसेंट से शुरू है और चौदह परसेंट तक देखिए आप यहाँ देख सकते हैं चौदह पॉइंट पचास परसेंट तक जो है इसमें। देखिए सरकारी और प्राइवेट बैंकों में अंतर क्या होता है, सरकारी बैंक से आप लोन लेंगे ना तो इसमें सब कुछ प्रीफिक्स होगा, मतलब ऐसा है कि बीच में आपको फेरबदल का कोई चांस नहीं होता। लेकिन प्राइवेट बैंक में क्या है, प्रोसेसिंग फीस, ये फीस वो फीस जोड़ के आपके आधे से बहुत सारे पैसे जो है वो काटने का कोशिश करते हैं, लेकिन सरकारी बैंकों में ऐसा कुछ भी नहीं होता। आगे मैं बताऊंगा आपको कि SBI का प्रोसेसिंग फीस क्या लग रहा है, फिर आप समझ पाओगे कि प्राइवेट बैंक और सरकारी बैंक में अंतर क्या है। पंजाब नेशनल की बात करें तो आठ पॉइंट पैंतालीस परसेंट से इसका इंटरेस्ट रेट शुरू होता है और दस पॉइंट पैंसठ परसेंट तक, दस पॉइंट पच्चीस परसेंट तक जाता है और सेम कंडीशन है पचहत्तर लाख से अधिक के लिए भी। इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर इस वीडियो को कहीं शेयर करके रख लीजिए अपने व्हाट्सएप पे या फिर अपने किसी पारिवारिक ग्रुप में शेयर करके रखिए, ताकि जब जरूरत पड़े इसको देख सकिए कि किस बैंक से आपको लेना सही रहेगा, किस बैंक में आपको ब्याज दर सस्ता पड़ रहा है। इसके बाद ये समझिए कि बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, यूनि, यूनियन बैंक हो गया, आईडीएफसी बैंक हो गया, इन सब का ब्याज दर जो है ना आठ पॉइंट पैंतीस परसेंट से शुरू है और ग्यारह बारह परसेंट तक है। देखिए आरबीआई के अंडर में ये सारे बैंक आते हैं, इसीलिए ब्याज दर में ज्यादा फर्क नहीं होता। फर्क होता है term & conditions में, प्रोसेसिंग फीस में। अगर बात करें SBI की तो SBI जिस तरह से लोन दे रहा होगा, लोअर लोअर बैंक जो है उससे थोड़ा बहुत आगे पीछे, थोड़ा बहुत ज़्यादा ही दे रहा होगा, क्योंकि SBI का जो ब्रांच नेटवर्क है वो बहुत ज़्यादा है और सब बैंकों का ब्रांच नेटवर्क कम है, तो इसीलिए SBI में लोन लेना फायदेमंद है। अब ये समझिए कि SBI जो लोन देती है उसके लिए क्या term & conditions आपको फुलफिल करना पड़ता है, उसको समझ लीजिए। पूरे भारत में SBI home loan देने के लिए आठ तरह की योजनाएं चला रही है। इन आठों योजनाओं का अलग अलग मकसद है। आप किस योजना के तहत home loan लेते हैं ये डिपेंड करेगा कि आपका ब्याज दर क्या लगने वाला है। जैसे कोई व्यक्ति रेगुलर home loan लेना चाहता है तो रेगुलर home loan के लिए SBI का ब्याज दर आठ पॉइंट परसेंट से लेकर आठ पॉइंट पंद्रह परसेंट तक है। अगर कोई SBI max gain home loan लेना चाहता है तो उनके लिए नौ पॉइंट पचास परसेंट से लेकर दस परसेंट तक ब्याज दर है। अगर कोई आदमी SBI top up home loan लेना चाहता है तो उनके लिए ब्याज दर आठ पॉइंट नब्बे परसेंट से लेकर दस पॉइंट पैंतालीस परसेंट तक है। अगर कोई व्यक्ति SBI real estate home loan लेना चाहता है तो उस कंडीशन में उसका ब्याज दर नौ पॉइंट चालीस परसेंट से लेकर नौ पॉइंट पचासी परसेंट तक है। अगर कोई SBI tribal plus home loan लेना चाहता है तो उसके लिए ब्याज दर नौ पॉइंट पच्चीस परसेंट और नौ पॉइंट पैंतालीस परसेंट है। अगर कोई SBI Shaurya home loan लेना चाहता है तो उसके लिए आठ पॉइंट पचास परसेंट तक है home loan. ये शौर्य वाला जो होता है ये पुलिसकर्मी, सीआरपीएफ, आर्मी, इन सब के लिए होता है। इसके बाद केरल सरकार के कर्मचारी को भी एसबीआई होम लोन देती है, उसमें आपको नौ पॉइंट तीस परसेंट से ब्याज दर स्टार्ट है। SBI YONO home loan, जो आजकल यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो देख रहे होगे जिसमें योनो का बहुत प्रचार कर रहा है, योनो home loan आप लेने जाओगे तो उस कंडीशन में आपको नौ पॉइंट पचहत्तर परसेंट का ब्याज दर पे करना पड़ेगा। अब ये समझिए, आप ये जो सारा प्लान देख रहे होंगे कि आपको ये नहीं समझ में आ रहा होगा कि कौन से प्लान में आपको अप्लाई करना है। तो आपको बता दें मैक्सिमम केस में आपको रेगुलर home loan के लिए ही अप्लाई करना होता है। ये टॉप अप वगैरह जो है ये अलग-अलग कंडीशन के लिए होता है, उसको आगे समझेंगे। अब ये देखिए कि आपका CIBIL score कितना है तो आपको ब्याज दर कितना लगेगा, क्योंकि आपके CIBIL score से आपका ब्याज दर और कितना रकम आपको home loan मिलेगा ये बहुत कुछ निर्भर करता है, उसको समझ लीजिए। आप CIBIL score को इस तरह से समझिए, अगर आपका CIBIL score 800 से ज्यादा है उस कंडीशन में आपको ब्याज दर मात्र आठ पॉइंट साठ परसेंट लगेगा। अगर आपका CIBIL score 750 और 799 के बीच में है तो भी आपको ब्याज दर आठ पॉइंट साठ परसेंट ही लगेगा। जैसे ही आपका CIBIL score सात सौ उनचास से 700 के बीच में आ जाता है तब आपका ब्याज दर में 0.10% बढ़ जाता है, तब आपका ब्याज दर आठ पॉइंट सत्तर परसेंट लगेगा। आपका CIBIL score अगर 650 से लेकर 699 के बीच में है तो आपको ब्याज दर नौ पॉइंट पैंतालीस परसेंट लगेगा। आपका CIBIL score अगर 550 और छह सौ उनचास के बीच में है तो आपको ब्याज दर नौ पॉइंट पैंसठ परसेंट का लगेगा। अगर आपका CIBIL score 515 और 200 के बीच में है तो उस कंडीशन में आपका ब्याज दर आठ पॉइंट सत्तर परसेंट से लेकर ग्यारह परसेंट तक लगेगा। अगर आपका CIBIL score 101 और 150 के बीच में है तो बिलीव कीजिए नौ परसेंट से लेकर बारह तेरह परसेंट तक आपको ब्याज दर लग सकता है। अगर आपके पास अभी तक कोई CIBIL score ही नहीं है, अगर आपने अभी तक कोई लोन ही नहीं ले रखा है, किसी भी तरह से आपका CIBIL score एक्टिवेट ही नहीं हुआ है, तो उस कंडीशन में आपको ब्याज दर आठ पॉइंट सत्तर परसेंट का लगेगा। अब ये समझिए कि अन्य जो भी प्राइवेट बैंक होंगे उसमें आपको प्रोसेसिंग फीस के नाम पर अच्छा खासा रकम काट लिया जाता है। नॉर्मल home loan जब आप लेने जाते हो SBI में तो आपको प्रोसेसिंग फीस जो है जीरो पॉइंट सत्रह परसेंट ही लगता है, दो हज़ार से लेकर पाँच हज़ार रुपए तक। अगर आप टॉप अप home loan लेने जाते हो तो उस कंडीशन में आपको प्रोसेसिंग फीस जो है जीरो पॉइंट सत्रह परसेंट, मतलब टॉप अप home loan के लिए भी प्रोसेसिंग फीस आपको 0.17% ही लगना है और नॉर्मल home loan के लिए भी आपको 0.17% ही लगना है। 2000 से 5000 के बीच की राशि होगी है। अब ये समझिए कि SBI की जो अलग अलग home loan की स्कीम्स चल रहे हैं, इसमें से आपके घर के लिए कौन सा स्कीम आपके लिए सबसे बेस्ट होगा। SBI मेनली जो है चार तरह का home loan पूरे भारत में डिस्ट्रीब्यूट करती है। इसमें सबसे पहला और सबसे कॉमन तरीका का जो home loan होता है, जिसे हम लोग कहते हैं SBI regular home loan. Regular home loan में क्या खासियत है कि कोई भी व्यक्ति, चाहे वो प्राइवेट जॉब कर रहा हो, चाहे वो सरकारी जॉब कर रहा हो, चाहे वो कोई भी जॉब कर रहा हो, उससे मतलब नहीं है, वो इस home loan के लिए अप्लाई कर सकता है। इसमें आप मकान बनाने के लिए, मकान खरीदने के लिए, एक मकान बेच के दूसरा मकान खरीदने के लिए, या फिर अपने मकान को मरम्मत करवाने के लिए, अपने मकान को बड़ा बनाने के लिए, किसी भी कारणवश अगर आपको मकान में कुछ भी काम करना है तो SBI regular home loan ले सकते हो। इसमें आपको लोन लौटाने का जो अवधि होता है वो 30 साल का होता है। दूसरे तरीका का जो home loan जो बहुत ही पॉपुलर है पूरे भारत में, उसका नाम है SBI flexi pay home loan. Flexi pay home loan जो होता है मेनली नौकरी वाले लोगों के लिए होता है, जो अधिक अमाउंट का home loan लेते हैं, 50 लाख का home loan ले लिया, 75 लाख का home loan ले लिया, उन लोगों के लिए ये फ्लेक्सी पे आता है। फ्लेक्सी पे को जो है इसको दो पार्ट में SBI होम लोन को बांट देती है। पहला पार्ट जो होता है जिसे कहा जाता है pre EMI period. Pre EMI period में क्या होता है कि पहले सारे ब्याज दर को पे कर लिया जाता है, मतलब जितनी भी अवधि को के लिए ये home loan लिया गया है उसमें जितना भी ब्याज दर होगा पहले ब्याज दर ही ले लेगी और पोस्ट ईएमआई पीरियड में फिर आप अपने लोन का किस्त बनाकर धीरे धीरे पे कर सकते हैं। ये बड़े अमाउंट के लिए होता है। अब ये समझिए कि गैर नौकरी पेशा और बिजनेसमैन के लिए भी SBI ने एक अच्छा स्कीम लॉन्च किया है home loan का, उसको देखिए। जितने भी गैर नौकरी पेशा लोग हैं उन सब के लिए जो है SBI एक अलग home loan scheme चलाती है जिसे कहा जाता है डिफरेंशियल ऑफरिंग। डिफरेंशियल ऑफरिंग का फायदा ये है कि इसमें कोई भी व्यक्ति जो गैर नौकरी पेशा है, जो नौकरी नहीं करता है, अपना बिजनेस चला रहा हो, वो home loan ले सकता है और उसमें वो मरम्मत करवा सकता है, रिनोवेट करवा सकता है, नया मकान खरीद सकता है, नया मकान बनवा सकता है, हर एक चीज कर सकता है इस home loan के अंडर में। इसको लौटाने का समय भी SBI 30 साल का देती है और कहती है कि आप पचास हजार रुपए से लेकर 5 करोड़ तक का लोन ले सकते हैं इसमें। चौथा तरह का home loan जो पूरे भारत में सबसे ज्यादा पॉपुलर है, जिसे कहा जाता है SBI tribal plus home loan. Tribal plus में home loan जो है mainly north eastern state, Himachal Pradesh, Uttarakhand जैसे राज्यों में दिया जाता है, झारखंड जैसे राज्यों में दिया जाता है जहां ट्राइबल पॉपुलेशन ज्यादा है। इसमें का क्या कहा जाता है कि 10 साल से पुराना जो भी मकान है उसको अगर मरम्मत वगैरह करवाना है या फिर नया मकान बनवाना है, उनके लिए ये home loan दिया जाता है। साथ में खरीदने के लिए भी जो नौकरी वाले लोग हैं उनको 20 लाख तक की नौकरी दी जाती है, जो गैर नौकरी वाले लोग हैं, जो बिजनेसमैन है, उसको 15 लाख रुपए तक का लोन दिया जाता है ट्राइबल प्लस में। अब इन सारे लोन में से किसी भी एक लोन को अगर आपको लेना है तो आपको ये SBI का जो है 5 शर्त पूरा करना होगा। सबसे पहला शर्त क्या है उसको समझिए, और ये पांचों शर्त समझने के बाद हम लोग ये समझेंगे कि एप्लीकेशन प्रोसेस क्या है। सबसे पहला शर्त यही कहती है कि आपकी आयु 18 वर्ष से ऊपर और 75 वर्ष से नीचे होना चाहिए, आपका पेशा जो है या फिर नौकरी या फिर व्यापार होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप पूरी तरह से बेरोजगार हैं, आपके पास आय का साधन नहीं है, उस कंडीशन में बैंक डरती है home loan देने से।
आपका क्रेडिट स्कोर जो है एक लिमिट से ऊपर होना चाहिए। क्रेडिट स्कोर अधिक लो होता है तो बैंक को लोन देना रिस्की लगता है, तो आपका बैंक लोन रिजेक्ट कर सकता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट सवाल कि क्या-क्या पेपर्स आपको रेडी रखने हैं कि एप्लीकेशन प्रोसेस के लिए। पेपर्स जान लीजिए और फिर समझते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले मैं नौकरी वाले लोगों के लिए पेपर्स बताऊंगा, फिर जो लोग गैर नौकरी वाले हैं उनके लिए बताऊंगा। नौकरी वाले लोगों के लिए वर्क परमिट का होना जरूरी है। आप जहां भी काम कर रहे हो वहां से आपको वर्क परमिट निकलवाना पड़ेगा। दूसरे नंबर पे अगर आप किसी प्राइवेट कंपनी में काम कर रहे हो तो आपके पास एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए। अगर आप किसी विदेशी कंपनी के लिए काम कर रहे हो तो भी आपका एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट होना जरूरी है। सरकारी या गैर सरकारी कोई भी काम कर रहे हो, एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट के बिना आपका लोन अप्रूव नहीं होगा। इसके अलावा पिछले तीन महीने का सैलरी स्लिप होना आपके पास जरूरी है। विदाउट सैलरी स्लिप आपको कोई भी बैंक लोन देने के लिए नहीं तैयार होगी। पिछले छः महीने का आपका बैंक स्टेटमेंट भी होना जरूरी है। किसी भी तरह का लोन ओपन नहीं होना चाहिए। बैंक स्टेटमेंट में एक रेगुलर राशि दिखनी चाहिए कि आपको आ रही है हर महीने। इसके बाद आप किसी भी कंपनी में काम कर रहे हो वहां से सैलरी सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा, सरकारी या गैर सरकारी किसी भी तरह के कंपनी में काम कर रहे हैं। मर्चेंट नेवी में काम कर रहे हो, किसी भी तरह से आप एनआरआई हो या फिर किसी भी तरह से आप डिफेंस पोस्ट से जुड़े हुए हो, सीआरपीएफ में हो, आर्मी में हो, इस तरह के किसी भी तरह की जॉब में हो तो आपको अपना आइडेंटिटी कार्ड और आपको ये प्रूफ करना पड़ेगा, प्रूफ लेटर भी जमा करना पड़ेगा या फिर किसी भी तरह का डॉक्यूमेंट जमा करना पड़ेगा जिससे ये प्रूफ हो सके कि आप सचमुच किसी भी डिफेंस सेक्टर में काम करते हो। अब ये देखिए कि ये जो सामान्य जो पेपर्स हैं, जैसे पासपोर्ट साइज फोटो हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, आधार कार्ड हो गया, बिजली का बिल हो गया या फिर आपका ज़मीन का जो रसीद हो गया, ये सब तो सबको रखना है, चाहे आप सरकारी नौकरी कर रहे हो या फिर गैर सरकारी कर रहे हो। अब ये देखिए जो लोग नौकरी नहीं कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, उसके लिए क्या-क्या पेपर्स की जरूरत है। बिजनेसमैन के लिए सबसे पहला आपका व्यवसाय का प्रमाण पत्र होना चाहिए। उसके बाद आप अगर व्यापारी हो तो आपको अपने आय को प्रमाणित करना पड़ेगा। पिछले दो साल का ऑडिट रिपोर्ट आपको जमा करना पड़ेगा, कोई भी चार्टर अकाउंट जो सर्टिफाइड चार्टर अकाउंट है उसके थ्रू। इसके बाद आपका पर्सनल टैक्स रिटर्न अगर आपने फाइल किया है तो उसका कॉपी जमा करना पड़ेगा। अगर कोई कंपनी चला रहे हो, कोई भी यूनिट चला रहे हो तो उस कंडीशन में उसका बैंक स्टेटमेंट आपको जमा करना पड़ेगा। प्रॉपर्टी के पेपर जो है दोनों को जमा करना पड़ेगा, जैसे घर बनाने के लिए अनुमति चाहे आप नगर निगम से ले रहे हो चाहे आप पंचायत से ले रहे हो। इसके बाद बेचने, अगर आप बेचने के लिए चाह रहे हैं या फिर किसी का घर खरीदना चाह रहे हैं तो उसका पूरा लोन वगैरह क्लियर है कि नहीं है, इन सारे का पेपर्स आपको निकलवा के जमा करना पड़ेगा। आपकी आयु की प्रमाण पत्र जमा करनी पड़ेगी। आयु प्रमाण पत्र के लिए आप अपना दसवां का सर्टिफिकेट या कोई भी सर्टिफिकेट जिससे आपका आयु प्रमाणित हो। आपको बता दें किसी भी तरह से आपके आपके ऊपर कोई भी एफआईआर नहीं होनी चाहिए, आपके ऊपर कोई भी लोन बाकी नहीं होना चाहिए। अगर कोई भी व्यक्ति पहले से लोन रखा है तो उस लोन को क्लियर करना है और उस लोन का एनओसी आपको जमा करना होगा। अब ये समझिए कि इन सब पेपर्स के अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि एप्लीकेशन कैसे करना है। ऑनलाइन एप्लीकेशन ज़्यादा सही होगा या फिर ऑफलाइन एप्लीकेशन ज़्यादा सही होगा, इसको समझ लीजिए। देखिए, आपको home loan कैसे अप्लाई करना है ये पूरी तरह से आपके ऊपर निर्भर करता है। मैं आपको ये राय दूंगा कि आप ऑफलाइन ही home loan अप्लाई करो। जब आप ऑनलाइन अप्लाई करते हो तो आपके पास दो साधन होते हैं, आप डायरेक्ट वेबसाइट के थ्रू ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो या फिर आप योनो के थ्रू अप्लाई कर सकते हो। योनो के थ्रू जो लोग अप्लाई करेंगे, पहले ही मैंने आपको बताया था इसमें पिछले स्लाइड में कि योनो के थ्रू जो अप्लाई करते हैं उनका ब्याज दर थोड़ा ज़्यादा होता है as compare to normal home loan के। अगर आप जो है नॉर्मली home loan के लिए अप्लाई करोगे वेबसाइट के थ्रू आप सारा डॉक्यूमेंट जमा करते हो, तीस दिन के बाद अगर आपको रिप्लाई आता है कि आपका home loan अप्रूव नहीं हो पाया तो फिर तीस दिन आप वेट करोगे, फिर लंबा प्रोसेस करोगे। इससे अच्छा आप डायरेक्ट सारा पेपर लो, सारे पेपर का स्कैन कॉपी लो, सबको सेल्फ अटेस्ट करो, मैनेजर के पास जाओ और फॉर्म फिलअप करके जमा कर दो। मैनेजर जो है आपके पेपर्स को चेक करेगा और तुरंत ही वहीं बता देगा कि आपके ये पेपर में कमी है या फिर इस पेपर को अपडेट करना है। तो उस कंडीशन में आप अपडेट कराओ और जमा करो। अब क्योंकि बैंक में जो लोन जो होता है वो मैक्सिमम जो चांस होता है अप्रूवल का वो मैनेजर से ही होता है, क्योंकि मैनेजर अगर अस्वस्थ हो गया कि आप उसका लोन समय पे चुका दोगे, आप उसका लोन को रखोगे नहीं, तो उस कंडीशन में आपका लोन का अप्रूवल रेट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसीलिए जब आप अप्रूवल रेट चेक करोगे देखोगे कि ऑफलाइन का अप्रूवल रेट बहुत ज़्यादा है ऑनलाइन का अप्रूवल रेट के कंपैरिजन में। तो इसीलिए मैं कहूँगा कि ऑफलाइन ही अप्लाई करो। और इस पूरे लोन प्रोसेस में आपको कोई भी सवाल हो आपके मन में आप कमेंट कर देना, मैं जवाब दूंगा। अगर मुझसे नहीं होगा तो मैं SBI के किसी मैनेजर या फिर किसी हेड क्लर्क से पूछ के आपका जवाब जरूर दूंगा। कमेंट जरूर कीजिएगा। और आपको बता दें किसी भी और बैंक का home loan का प्रोसेस आपको जानना हो तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका भी रिप्लाई कर दूंगा। इसी तरह का जानकारी सरकार से जुड़ा हुआ जो भी अपडेट होता है डेली मैं आपको शॉर्ट्स के माध्यम से, लॉन्ग वीडियो के माध्यम से करते रहता हूँ। चैनल सब्सक्राइब कर लेना और हमारे साथ बने रहना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।